Hello students, dear students, आज हम determinant Exercise 4.1 के बारे में डिस्कस करेंगे डियर स्टूडेंट्स। तो डियर स्टूडेंट्स, मैंने क्वेश्चन नंबर 1 लिया है एंड 2, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आप हमारे चैनल्स पे नए हैं तो please like, subscribe and share ज़रूर करें। तो चलिए आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं डियर स्टूडेंट्स। उससे पहले डियर स्टूडेंट्स, अभी तक जो भी मैंने determinants के लेक्चर्स मैंने आपको प्रोवाइड किया है, आप उन सभी लेक्चर्स को आप अच्छे से देखिए, क्योंकि बेटा यहाँ पे क्वेश्चंस हैं तो क्वेश्चंस को अच्छे से सीखने के लिए सभी वीडियोस को आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। अगर वो आप लेक्चर्स नहीं देखोगे तो हो सकता है कहीं ना कहीं हो सकता है आपको प्रॉब्लम्स क्रिएट करे, ठीक है ना। तो चलिए हम इसमें पहली एक्सरसाइज आपका सिंपल ही है, ठीक है, पहले में कभी भी प्रॉब्लम्स नहीं होगा। सेकेंड एक्सरसाइज में डियर स्टूडेंट्स आपके पास में प्रॉपर्टीज़ हैं, तो सबसे पहले उसमें हम लोग प्रॉपर्टी वन बाय वन करके सीखेंगे, उसके बाद हम क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है ना। तो हमारे पास में क्वेश्चन नंबर 1 है एंड क्वेश्चन नंबर 2, NCERT exercise 4.1। तो इसमें डियर स्टूडेंट इसमें करना क्या है, आप यहाँ पे देखिएगा हमारे पास में ये एक मैट्रिक्स दिया हुआ है, निम्नलिखित प्रश्नों में सारणिक का हमें मान निकालना है। ये तो सारणिक है नहीं, तो इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे लेट करना पड़ेगा, मानना पड़ेगा। माना ए इक्वल टू आपके पास में जो मैट्रिक्स लिखा हुआ है ना, आप उसको उस फॉर्मेट में लिख दीजिए 2 4, इसके बाद ये माइनस फाइव है, माइनस का 1 है। ये बात क्लियर है ना, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, दोनों साइड में ये दो लाइंस लगा देंगे खड़ी लकी, जिसका मीनिंग क्या होता है, determinants, ठीक है। और ये चीज़ें मैंने आपको सिखा रखा है पिछले वीडियोस में, वो सभी लेक्चर्स आप अच्छे से देखो। तो मैंने दो लाइंस लगाया डियर स्टूडेंट, तो आपके पास यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 4 है, यहाँ पे माइनस का 5 और यहाँ पे माइनस का 1। तो डियर स्टूडेंट्स 2 बाई 2 का हम लोग एक्सपेंशन कैसे करते हैं, ठीक है, लेक्चर्स आप देखिए, ठीक है, नहीं तो यहाँ पे आपको प्रॉब्लम्स होगा। हम यहाँ पे करते क्या है, हम इसका इसमें मल्टीप्लिकेशन करते हैं, यानी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, और बीच में साइन क्या करेंगे, नेगेटिव साइन लेंगे। डियर स्टूडेंट्स, हम लोग ऊपर से नीचे जब आएंगे तो हम लोग पॉजिटिव लेते हैं और नीचे से जब ऊपर चलते हैं तो नेगेटिव लेते हैं। बात क्लियर है ना।
और हम लोग इसमें टू बाई टू में हम लोग करते क्या हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं, बीच में माइनस लगा देते हैं। टू का माइनस वन में अगर हम लोग मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आपके पास में कितना आ जाएगा डियर स्टूडेंट, माइनस का टू। अब इधर चलेंगे तो डियर स्टूडेंट माइनस पहले लगाना पड़ेगा, माइनस माइनस फाइव का मल्टीप्लिकेशन फोर में तो कितना है, माइनस का ट्वेंटी। यहाँ पे जब रखेंगे तो आपके पास मल्टीप्लिकेशन होगा, पॉजिटिव बना देगा, तो आपके पास में डियर स्टूडेंट्स यहाँ पे कितना आ जाएगा, प्लस का ट्वेंटी, प्लस का ट्वेंटी माइनस का टू इक्वल टू कितना आ जाएगा, एटीन। तो हमारे पास में डियर स्टूडेंट डिटरमिनेंट की वैल्यू क्या आ गई, एटीन आ गया। तो ये हमारे पास में फाइनल आंसर होगा। बात क्लियर है? तो पहला क्वेश्चन तो डियर स्टूडेंट इजी है। अब यहाँ पे जब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट सेकंड करेंगे, हो सकता है आपको टफ लगे, बट टफ नहीं है, ठीक है। मैं आपको इजी तरीके इजी तरीके से मैं सिखाऊंगा, ठीक है ना। तो डियर स्टूडेंट ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, आप इसको वीडियो पॉज करके नोट करिएगा। हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करते हैं। हमारे पास में dear student question number two जो है, इसमें भी मुझे डिटरमिनेंट की वैल्यू निकालना है। अब ये है तो आप इसको चाहे तो कैपिटल ए लेट करके डिटरमिनेंट से निकालो, ठीक है, नहीं तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट निकाल सकता हूँ, कुछ भी नहीं दिक्कत होगी, ठीक है ना, कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं होगा। डियर स्टूडेंट्स हम लोग क्या करेंगे, ये आपके पास में जो सारणी दिया हुआ है हम इस सारणी को यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। हमने लिख दिया। आपके पास में क्या है यहाँ पे कॉस थीटा, फिर डियर स्टूडेंट माइनस का साइन थीटा है, और यहाँ पे क्या है साइन थीटा है, और फिर यहाँ पे क्या है डियर स्टूडेंट्स कॉस थीटा। अभी मैंने जस्ट मैंने आपको क्या सिखाया कि सर हम लोग क्या करते हैं, इसमें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, इसका इधर से मल्टीप्लिकेशन, इसका इधर से, और बीच में नेगेटिव सिंबल लगाएंगे। तो हमारे पास में यहाँ पे देखिए कॉस थीटा का मल्टीप्लिकेशन अगर हम लोग कॉस थीटा में अगर करते हैं तो हमारे पास में क्या आता है dear student, cos square theta आ जाएगा, और बीच में माइनस साइन लगाएंगे, ठीक है। साइन थीटा का माइनस साइन में करेंगे तो माइनस का साइन स्क्वायर थीटा आएगा, तो हमारे पास में ये पॉजिटिव बना देगा, तो हमारे पास में ये क्या मिल जाएगा, sine square theta. Cos square theta plus sine square theta equal to होता कितना है सर, ये तो आइडेंटिटीज है जिसे हमने त्रिकोणमिति में पढ़ रखा है। Sine square theta plus cos square theta की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, वन होती है। बात क्लियर है ना। तो हमारे पास में डियर स्टूडेंट्स ये आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। अब हमारे पास में dear students question number second, यहाँ पे देखिए हमारे पास में ये क्वेश्चन है, ये अच्छा क्वेश्चन है, इसको इंपॉर्टेंट भी कर लेना।
आपके पास में एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स है प्लस का वन है, फिर यहाँ पे dear students x minus one है और हमारे पास में यहाँ पे क्या है एक्स प्लस वन है, यहाँ भी क्या है एक्स प्लस वन है। सेम चीज़ें वही करना है आपके पास में डियर स्टूडेंट। जब भी टू बाई टू की मैट्रिसेस determinants अगर आपको मिलेगा ना तो आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना, उसके बाद अपने आप सिंपल हो जाएगा, ठीक है ना। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने के बाद कैलकुलेशन करना होता है। तो जब हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आपके पास में डियर स्टूडेंट्स आएगा कितना, देखो यहाँ पे हम यहाँ पे जब मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो x देखिए x प्लस वन का मल्टीप्लिकेशन इसमें करें या इसका मल्टीप्लिकेशन इसमें करें, तो हमारे पास में x प्लस वन एक ब्रैकेट में रहेगा डियर स्टूडेंट्स, इसको भी हम लोग ब्रैकेट में रखते हैं, x square minus x plus का वन। बात क्लियर है। अब यहाँ बीच में माइनस लगाएंगे, x प्लस वन और ये x माइनस वन है, तो जब मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आपके पास में क्या आएगा, x प्लस वन आएगा sir into x minus one आएगा। ये बात क्लियर है। अब यहाँ पे देखिए सबसे इंपॉर्टेंट डियर स्टूडेंट्स ये है, या तो आप इसका मल्टीप्लिकेशन करिए या तो फॉर्मूले लगा लीजिए, दोनों कंडीशन में वैलिड है। आप x का मल्टीप्लिकेशन करिए फिर वन का मल्टीप्लिकेशन जो भी आए, इसका इसमें मल्टीप्लिकेशन करिए, जो भी आ रहा है आपको सिर्फ कैलकुलेशन करना है। और यहाँ पे डियर स्टूडेंट्स मैं लगाने वाला हूँ फॉर्मूला, कौन सा सर आपने एक फार्मूला बता रखा है, कौन सा, एक कोष्ठक में a प्लस बी, दूसरे में हमारे पास में ए स्क्वायर माइनस का ए बी प्लस का बी स्क्वायर। देखिएगा ध्यान से, ए कोष्ठक में क्या है ए प्लस बी है, दूसरे में A square minus A B plus B square equal to हमारे पास में डियर स्टूडेंट्स क्या होता है, A cube plus B cube का फॉर्मूला होता है, आपने पढ़ रखा होगा। और आपके पास में डियर स्टूडेंट्स अगर आपके पास में ए प्लस बी है और दूसरे में ए माइनस बी है तो आपके पास में क्या आएगा, A square minus B square. इससे क्या होगा, क्वेश्चन थोड़ा सा इजी हो जाएगा। अगर आप इजी नहीं बनाना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं बताइए सर, मल्टीप्लिकेशन करके सॉल्व कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आपके पास में यहाँ पे क्या होगा, A cube plus B cube मतलब एक्स क्यूब होगा सर प्लस वन का क्यूब होगा, माइनस यहाँ पे क्या आएगा A square minus A square minus B square, क्योंकि एक कोष्टक में ए प्लस बी है और दूसरे में क्या है A minus B. Dear student इसका फॉर्मेट यहाँ पे चेक करोगे, इसको तोड़ोगे डियर स्टूडेंट्स ऐसे ही मिलेगा, आप इसको चेक करिएगा, ठीक है ना। यहाँ पे हमारे पास में क्या आएगा, A square minus B square मतलब एक्स स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, ठीक है। अब हमारे पास में यहाँ पे एक्स क्यूब प्लस वन का क्यूब अगर हम लोग कर रहे हैं तो हमारे पास में कितना मिलेगा, वन मिलेगा। इधर हमारे पास में एक्स स्क्वायर वन का स्क्वायर करेंगे तो वन मिलेगा, लेकिन माइनस का मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। तो हमारे पास में x cube minus x square one और वन कितना हो जाएगा हमारे पास में टू।
ठीक है, ये आपका फाइनल आंसर होगा। ठीक है, तो NCERT में डियर स्टूडेंट्स आपके पास में जो भी टू बाई टू के एग्जाम्पल्स हैं आप उनको सबसे पहले लगाइएगा। ठीक है, अगर कहीं भी प्रॉब्लम्स होता है तो आप प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। टू बाई टू के जितने भी क्वेश्चंस होंगे ऐसे ही सॉल्व करना हो, इसमें कुछ करना नहीं है। ठीक है, तो डियर स्टूडेंट्स अगर ये लेक्चर्स अगर आपको अच्छा लगा हो तो please like subscribe and share ज़रूर करिए। तो आज का लेक्चर्स हम यहीं पे फिनिश करेंगे। Thank you very much.